हेलो फ्रेंड्स आज आपको बताऊंगा सेवन सीटर की फोल्डिंग सीट यह सीट हमने करीब ठाई से तीन साल पहले बनाई थी और आज यह कार सेवन सीटर में से फायव सीटर करवाने के लिए आई है यानि पीछे युन्हेंने बेबी सीट डाल दी लंबी सी तो हम यह सीट उतारेंगे वापिस और पीछे वाला सीट आगे लगाने वाले तो मैं फिर से वीडियो बना रहा हूं जब यह सीट हमने लगाए थी तो सबसे पहले वीडियो मेरी यही थी यूट्यूब में और एको के पीछे ओवल स्पिकर लगाने के लिए जो साइट पेड्स आते हैं इसका आज हमारा सामान आया है यह साइट पेड्स यहाँ पर लगते हैं वोल स्पिकर इसमें फीट होते है और यह हमारा लगाया हुआ फूट्रेस है जो अभी तक वैसे का वैसा ही है इसमें कोई दिक्कत नहीं हुई है और एक फूट्रेस यह कार में लग रहा है यह कंपनी फिटेट से एंजी कार है इसमें अभी हम फ्लोर मेंटिंग डालेंगे और साइट पेड्स पिकर के फूल कर फिर से फिट कर रहे हैं यहां पर वायर के उपर सोडल लगेगा और इस तरह से यह पेड्स फिट होने वाला है आप यह पेड्स फिट कर सकते हों लेकिन कंपनी फिटेट से एंजी कार में कॉर्णर पर स्विकर रहते हैं और फ्लोर मेटिंग आगे लग रही है तो हमारी फ्लोर मेटिंग इफो की थोड़ी सबसे अलग है इसमें हम ती नीच का एक्स्टा साइड में पीस एक चिपकात है यह वाला इसकी वज़े से आपकी मिट्टी पेरों की मिट्टी नीचे नहीं जा सकती कार्पेट के नीचे यह आपको कोई गाड़ी में ऐसा दिखेगा नहीं अगर यह पट्टा ती नीच का नहीं लगाते हैं तो आप देख सकते हैं नीचे यहाँ पर मिट्टी कितनी निकल रही है यहां से कई गाड़ियों में लोर मेटिंग लेमिनेशन लगाने के बाद भी यह मिट्टी जाती है नीचे जो यहां सही जाती है तो हमारी कार्पेट में यह प्रॉब्लम नहीं आती है इसको मसीन से हम फिट कर रहे हैं और दुसरी तरफ यह कार आई है पूरानी सीटे खुलवा कर हमारी सीटे लगाने के लिए यह रेडी बेट आफ्टर मार्केट सीट है जो हर कार एसेजरी की दुकान में आपको मिलेगी तो यह सीटे हम डालेंगे हमारी खुद की बनाई हुई यह एक्स्टा हाइवी सीट है तो यह सीटे हैं हमारी बनाई हुई गोटे इंच लॉंग चालिस इंच लंबी यह सीट लगाने से पहले हमें सेंटर सीट को पीछ वाली सीट को इस तरह से काट कर एक्स्टेंशन करना है पीछे के तिन पाइप काट कर इसकी हाइट बढ़ाने के लिए असा करना पड़ता है और कंपनी सीटेंजी खोलने के बाद यहां पर जो क्लैम्स हमने काटे थे इसके उपर हमें लेमिनेशन करना है एडियम या विनायल का स्टिकर लगागा या सेलट अब भी आज आप लगा सकते हैं ताकि कंपनी के कारपेट या उपर पिछाने वाली जो कारपेट होती है वो खराब ना हो अब मैं सीटेंग को फीट करने वाला हूँ इसके निचे हमने स्क्वेर नट डाल दी है और मैं मसीन से इसको फीट कर रहा हूँ पूंगा, प्याद ako कि अवसरा नटकाँ तू्रीर नटका है के संदाओ मैं मैं को तूंगा है हास क्लिप पूरी टाइट करने हैं और CNG की पाइप के उपर टैफलोन टैप ज़रूर लगाना है और यह जो वाइरिंग सोकेट हमने खोला था इसे भी ठीक तरह से आपको फिट करना है यह 21 में की स्क्वेर पाइप में से हमने एक नया डिजाइन बनाया है सीट का इसे आप देख सकते हैं कितनी हुपसूर्ती से एक दम थाल में सम्कुल के आदिख से बनाया ंपकोर फाल में से इसे क्वेर और यह ज strangely वे उनाया रिपट्टे-A है था थाल में से इसरी यह जित बना गर करना तूंसे बनाया है अब मैं सेवन सीटर गाड़ी का एक पूराना काम मेरा किया हुआ दिखा रहा हूँ यह सेवन सीटर कार मारोधी इको इसमें हमने इस तरह से सीट बनाया था तो आज यह गाड़ी आई है पीछे बेबी सीट डेलवान के लिए लंबी सी थीन पेसेंजर वाली तो हमने सीटे तो पीछे डाल दी है लेकिन यह सीट इन्होंने अभी ऐसे ही रखी है बीच में निकाल देंगे इसका मैंने डिटेल में फिर से इसलिए बनाया है वीडियो कि इसके इस सीट के लिए काफी इंक्वाइरी और मेसेजिस आ रहे थे तो इसका फिटिंग मैंने दिखा दिया आज फिर से तुमको नीचे किस तरह से एज़ेस्टेबर होल किये है हमने आप सीटे आगे पिछे भी कर सकते हो लेफ राइट भी कर सकते हो और एकदम हैवी पाइप से पूरे कभी आज तक ये सीट हिली नहीं है तूटी नहीं है कहीं से और कमफर्टेबल भी है बगल में सीट लगा दिये कंपनी की ओरिजिनल तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमने पहले इसे बनाया था यहां से आप पिछे जा सकते हैं सीट उठाकर लेकिन पिछे की सीट तो हमने खोल दिया आज और बेबी सीट लगा दिये हैं पिछे थैंक्स फॉर वाचिंग आवर वीडियो